Welcome back everyone, आप देख रहे हैं SR Motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में मेरे साथ इस वक्त आप देख रहे हैं Yamaha की ऑल न्यू Aerox 155। तो आइए बात कर लेते हैं इसमें क्या-क्या चेंजेस हुए हैं और क्या ये आपके खरीदने लायक scooter हो सकती है या नहीं, इसके fit and finish, build quality, सारी चीजें जानेंगे इसी वीडियो में। बने रहिएगा वीडियो के साथ। और अगर आपको Bhopal में Yamaha की किसी भी व्हीकल की टेस्ट ड्राइव चाहिए तो आपको जाना है Suvega Yamaha, और Suvega Yamaha पर जाके आप मेरा रेफरेंस अगर देंगे कि आप मेरी वीडियो देखकर आए तो वहां पर आपको अच्छी डील्स और बेटर डिस्काउंट्स मिल पाएंगे। तो चलिए अब Review को स्टार्ट करते हैं। कुछ इस तरीके की आपको की मिल जाती है जिसपे मेटल पर एनग्रेव्ड Yamaha का आपको लोगो मिल जाता है, और ये की किसी और scooter में नहीं मिलती है, किसी और मोटरसाइकिल में नहीं मिलती है इंडिया में अभी हाल फिलहाल में। तो एलईडी डीआरएल्स ऑन कर देते हैं इसकी सबसे पहले, तो आपको यहाँ पर एलईडी पोजीशन लैंप्स मिल जाते हैं, एलईडी डीआरएल्स मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको कुछ, अ, टेक्सचर वाला प्लास्टिक मिल जाता है और उसके साथ ही इसकी बहुत ही शार्प आपको नोज मिल जाती है जो कि फ्रंट एंड से देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है ओवरऑल ये scooter, और साइज में बहुत ही बड़ी लगती है। जैसे कि आपने एप्रिलिया एस आर वन सिक्सटी देखी होगी तो वो बहुत दुबली पतली स्लिम सी मोटरसाइकिल है, स्लिम सी scooter है, लेकिन ये जो है ये स्लिम नहीं है। हो सकता है मेरे मुंह से कभी कभी मोटरसाइकिल निकल जाए, बिकॉज आजकल मोटरसाइकिल का Review मैं ज़्यादा कर रहा हूँ। और ये इसका न्यू कलर है, तो आप देख सकते हैं ये आपको सिल्वर कलर मिल जाता है और उसके साथ ही गोल्डन एलॉय व्हील्स। ओवरऑल ये जो कलर है ये मेरा पर्सनल फेवरेट कलर है इस scooter का। एक तो मॉन्स्टर एडिशन भी इसका काफी अच्छा लगता है और रेसिंग ब्लू भी अच्छा लगता है, लेकिन ये कुछ नया लग रहा है मार्केट में, रोड प्रेजेंस इसकी देखने में ज्यादा अच्छी लग रही है। ये जो हेडलैम्प आप देख रहे हैं ये क्लास डी हेडलैम्प इसमें मिलता है, तो क्लास डी जो है वो इल्यूमिनेशन डिफाइन करता है। जो क्लास बी हेडलैम्प है उससे बेहतर क्लास डी हेडलैम्प मिलेगा, या क्लास सी से आपको बेहतर क्लास डी हेडलैम्प का इल्यूमिनेशन मिलेगा। तो कंपनी का कहना है कि क्लास डी हेडलैम्प यूज कर रहा है, जो कि M T fifteen R one five में भी यूज करा था, जिस वजह से इसकी ब्राइटनेस आपको बेटर मिलेगी। फ्रंट सस्पेंशन आपको टेलीस्कोपिक मिल जाते हैं, इंडिकेटर्स यहाँ पर इसके माउंटेड हैं, लेकिन इंडिकेटर्स के बीच में आप देख सकते हैं जो गैप दिख रहा है, ये गैप आप देखेंगे इनकंसिस्टेंट सा गैप है और थोड़ा सा ये हिल डुल सा रहा है, तो थोड़ा सा और क्वालिटी इधर की और बेटर हो सकती थी। एलॉय व्हील्स की बात करें तो एलॉय व्हील्स आपको यहाँ पर गोल्डन कलर के मिल जाते हैं। Ceat का टायर मिलता है, ट्यूबलेस टायर है, मेड इन इंडिया टायर है। फ्रंट disc brake आपको मिल जाता है, disc brake के साथ एबीएस भी आपको मिल जाता है, जो कि सिंगल चैनल मिलता है, और ऑब्वियसली सिंगल चैनल ही मिलेगा क्योंकि इसमें फ्रंट में ही disc brake है, पीछे की तरफ disc brake आपको नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको बॉडी कलर्ड फेंडर मिल जाता है, जिसकी क्वालिटी जो है वो अच्छी है, लेकिन ये प्लास्टिक का मिलता है, मेटल का आपको नहीं मिलता है। एलॉय व्हील्स का एक बार डिजाइन आपको साइड से यहाँ से दिखा देता हूँ तो आपको बहुत ही अच्छा मिल जाता है। स्प्लिट स्पोक्स कंपनी ने एलॉय व्हील्स में दिए हैं, और ये जो टायर का सेक्शन है ये एक बार आपको दिखा देता हूं मैं। फ्रंट से तो ये काफी वाइड लग रहा है, ये मुझे ऐसा लग रहा है हंड्रेड वन टेन सेक्शन का ये टायर है, तो एक बार मैं दिखा देता हूँ। हाँ, ये वन टेन सेक्शन का टायर है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो देखने में ये मतलब 150cc Bikes में भी आजकल 110 सेक्शन टायर नहीं मिल रहा है, तो टायर जो है वो बहुत ही वाइड है, इवन एफजी से ज्यादा मोटा टायर है ये आगे का। साइड प्रोफाइल से आपको एक बार दिखा देता हूं, तो साइड प्रोफाइल से असली खूबसूरती scooter की निखर के आती है। जैसे कि आप देख रहे हैं प्रॉपर मैक्सी scooter डिजाइन आपको यहाँ पर मिल जाता है, जो कि इंडिया में किसी scooter में नहीं मिलता। मतलब इत-, स्कूटर्स में मिलता है, जैसे बर्गमैन आपको मिल जाती है, लेकिन इतना प्रॉपर जो डिजाइन है वो उतना किसी scooter में आपको नहीं मिलता है। साइड में अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो 155cc का इसमें इंजन मिलता है, लिक्विड कूलिंग के साथ मिलता है, और ये जो डिकैल्स हैं ये भी देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं। ओवरऑल ये गोल्डन कलर जो कलर कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही अच्छा लग रहा है। और कन्वेंशनल स्कूटर्स की तरह इसमें आपको यहाँ पर फ्लोर बोर्ड नहीं मिलता है, तो यहाँ पर ये कंपनी ने सेंटर में स्पाइन की जगह पे फ्यूल टैंक दे दिया है, तो यहाँ पर आपको इसका फ्यूल टैंक मिल जाता है। एक बार इसको ओपन करके मैं बता देता हूँ। ओके, हाँ, अब ये ओपन हो जाएगा। तो ई ट्वेंटी फ्यूल के साथ ये कंपैटिबल है। थोड़ा सा फ्लिम्जी सा ये प्लास्टिक है, बट ठीक है, ज़्यादा हार्ड प्लास्टिक रहता है तो वो ईजिली ब्रेक हो जाता है, तो ये काइंड ऑफ अनब्रेकेबल आप मान सकते हैं। ओके, तो ये फिट हो गया। अब फ्यूल टैंक कैपेसिटी है आपको इसमें, अ, 5.5 लीटर्स की मिलती है, जो कि ठीक ठाक है। थोड़ी सी और ज़्यादा होती तो बेटर रहता, बिकॉज इसमें इंजन बड़ा है तो फ्यूल कंजम्पशन भी थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा। तो फ्यूल कंजम्पशन का ए-, मतलब एक अंदाज़ा अगर मैं बताऊं कि कितना पेट्रोल ये पिएगी, तो मेरे ख्याल से एवरेज जो ये आपको निकाल के देगी वो 40 के आसपास का देगी। अगर आप अच्छे से चलाएंगे तो थोड़ा सा और बेटर हो सकता है, लेकिन हाँ, अगर आप फुल थ्रॉटल पे जाएंगे तो फिर ये एक scooter है, सी वी टी गियर बॉक्स के साथ मेटेड है, तो फिर वो जो है Mileage डेफिनेटली ड्रॉप करेगी जैसे आप हायर रेव्स पर जाएंगे। अगर आप अच्छे से चलाते हैं, आराम से, आपकी आदत है ये, इसको फुल ट्विस्ट करने की आदत नहीं है, तो आराम से ये scooter जो है वो आपको 50 के एम पी एल तक का Mileage दे देगी निकाल के। और उसके बाद ही यहाँ पर आपको जो है सिलेंडर रखने की जगह बिल्कुल भी नहीं मिलती, आपको फुटबोर्ड इसका मिल जाता है, तो यहाँ पे आप पैर रख सकते हैं। उसके साथ ही पिलियन फुटरेस्ट आपको मिल जाता है, जो कि थोड़ा सा और बेटर क्वालिटी का हो सकता था, थोड़ा सा अच्छे से फिट हो सकता था। ये कुछ डिज़ाइन उतना बेटर नहीं है, जैसे कि बहुत सारी स्कूटर्स में आपने देखा होगा ना, अंदर स्कूप इन कर देते हैं पिलियन फुटरेस्ट जाने के लिए, लेकिन ये प्लास्टिक से टच हो रहा है, तो ये चीज़ जो है थोड़ा सा इंप्रूव हो सकती थी, थोड़ा डिज़ाइन पर कंपनी और फोकस कर सकती थी। सीट की अगर बात करें तो आपको यहाँ पर स्टेप अप सीट मिल जाती है, पिलियन के लिए ये जगह मिल जाती है, राइडर के लिए स्पेस मिल जाता है। राइडर का जो स्पेस है वो अच्छा है, लेकिन पिलियन का जो स्पेस है वो थोड़ा सा छोटा मिलता है और सीट का कुशन भी पिलियन की तरफ जो है थोड़ा सा कम मिलता है। यहाँ पर भी 155 की स्टिकरिंग मिल जाती है। और पीछे की तरफ चलें तो आपको यहाँ पर ट्विन शॉक एब्जॉर्बर्स मिल जाते हैं, जिसमें प्रीलोड एडजस्टेबिलिटी नहीं मिलती। और इस scooter में ना यही एक कमी है कि एक तो प्रीलोड एडजस्टेबिलिटी नहीं मिलती, ऊपर से जो स्प्रिंग्स हैं ये थोड़ा सा स्टिफर साइड पर है, जिस वजह से जब आप अकेले बैठकर चला रहे हैं, आपका वेट कम है, तो scooter जो है पीछे से बाउंस ही करती है। और बाकी ट्विन शॉक एब्जॉर्बर्स मिल जाते हैं जो कि बाइक की तरह मिलते हैं आपको इसमें। पीछे की तरफ चलें तो आपको यहाँ पर सबसे अच्छी इसकी खूबसूरती मिल जाती है, वो है कि आपको यहाँ पर जो टायर है वो 140 सेक्शन का मिलता है। जैसे कि आपको आर वन फाइव में जितना चौड़ा टायर मिलता है उतना ही चौड़ा टायर इसमें भी कंपनी ने देकर रखा है। वन फोर्टी बाई सेवेंटी का आपको टायर मिल जाता है, गोल्डन कलर के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। ये शायद टायर अगर के ब्रैकेट्स कंपनी ने यहाँ पर दिए हैं, तो टायर अगर आप इसमें फिट कर सकते हैं या जिस भी चीज़ के होंगे, I don't know. और उसके साथ ही जो एलॉय व्हील का साइज़ है वो आपको यहाँ पर 14 इंच का मिल जाता है। तो एलॉय व्हील्स ओवरऑल इसमें 14 इंच के मिलते हैं। इतने बड़े एलॉय व्हील्स किसी और scooter में इंडियन टू व्हीलर मार्केट में हाल फिलहाल में 110 125 सीसी में तो नहीं मिलते हैं। इंजन की अगर बात करें तो आपको यहाँ पर लिक्विड कूलिंग के साथ इंजन मिल जाता है। आप इसका रेडिएटर देख सकते हैं, इसमें कूलेंट डलता है। तो लिक्विड कूलिंग सिस्टम और किसी scooter में इस टाइम पर नहीं मिलती है, तो आपको इसमें लिक्विड कूलिंग सिस्टम मिलता है। इसका मतलब यह है कि आप इसको हाईवे पर आसानी से ले जा सकते हैं, आपको हाईवे पर ओवरहीट होने का डर महसूस नहीं होगा इंजन से कि ओवरहीट होकर बंद नहीं हो जाए। तो वाली चीज़ें कम करने के लिए कंपनी ने इसमें लिक्विड कूलिंग सिस्टम दिया है, जो कि सबसे बेहतरीन एफिशिएंट कूलिंग सिस्टम होता है। पीछे की तरफ रेयर प्रोफाइल पे चलें तो आपको एलईडी टेल लाइट मिल जाती है, इंडिकेटर्स हेलोजन मिलते हैं। अगेन आप इतनी महंगी scooter ले रहे हैं और इसमें इंडिकेटर्स जो है आपको हेलोजन मिल रहे हैं। One lakh forty six thousand rupees ex showroom Delhi आप खर्च कर रहे हैं एक scooter के लिए, उसमें एलईडी इंडिकेटर्स होना चाहिए थे। पीछे की तरफ चलें तो ये फेंडर अच्छे से फिटेड है, बेहतरीन फिटिंग आपको यहाँ पर मिल जाती है। लेफ्ट हैंड साइड की प्रोफाइल पे चलते हैं तो आपको यहाँ पर एयर फिल्टर बॉक्स मिल जाता है, जो कि थोड़ी सी फ्लिम्जी फिटिंग के साथ आता है। I guess ये रबर बुशिंग्स या रबर माउंटिंग्स हैं, इसलिए ऐसा लग रहा है। डू नॉट स्टेप इस पे लिखा है, तो इस पे पैर रख के आप बिल्कुल भी ना बैठे। यहाँ पर आपको पिलियन फुटरेस्ट मिल जाता है और उसके साथ ही यहाँ पर भी शॉकअप मिल जाता है। ये जो इंजन है ये 155 cc का आपको मिलता है, Variable valve actuation भी इंजन के अंदर मिल जाता है, जो कि यहाँ पर मेंशन्ड है। अब हम बात करते हैं इसके फीचर्स की, और उसमें आ जाता है इंस्ट्रूमेंट कंसोल। तो आपको ये दोनों तरफ इसमें टैकोमीटर मिल जाता है, इसका टैकोमीटर है, ये स्पीडोमीटर मिल जाता है, ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल है। ज़्यादा अगर सनलाइट है तो ये उसमें मुझे नहीं लगता ईजिली विजिबल रहेगा। नेगेटिव एलसीडी इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर मिल जाता है, एबीएस लाइट मिल जाती है, ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम भी आपको इसमें मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल की लाइट मिल जाती है। एक चीज़ और बता देता हूँ कि इसमें पीछे भी ये आपको आरएलपी प्लेट मिल जाती है, तो इसलिए ट्रैक्शन कंट्रोल भी इसमें मिलता है। दोनों व्हील्स की जो स्पीड है वो मॉनिटर ईसीयू करता रहता है। इंजन स्टार्ट स्टॉप सिस्टम मिल जाता है आपको। एक बार और इसकी लाइट दिखा देता हूँ, ग्रीन कलर की आएगी, देखना एक बार। हाँ ये तो जैसे आप engine start stop system on कर देंगे तो इसका मतलब ये है आपको फ्यूल बचाना है। जैसी गाड़ी ट्रैफिक पर जाएगी ऑटोमेटिकली इंजन अपने आप को बंद कर देगा, और जैसे ही आप थ्रॉटल देंगे विदाउट एनी सेल्फ हेल्प, कुछ भी नहीं दबाना है, ऐसे आप थ्रॉटल ट्विस्ट करेंगे और जो इंजन है वो ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा फ्यूल सेविंग फीचर आपको मिल जाता है। हज़ार्ड लैंप्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, जिसको जला के मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। तो इंडिकेटर्स काफ़ी नीचे की तरफ माउंटेड है, जो ऊपर से ईजिली विजिबल भी नहीं रहते हैं, तो नीचे की तरफ इंडिकेटर्स माउंटेड है जो थोड़े ऊपर होने चाहिए थे। बाकी यहाँ पर आपको हाई बीम लो बीम का स्विच मिल जाता है, पास लाइट स्विच इसमें आपको नहीं मिलता। और ये जो इंस्ट्रूमेंट कंसोल आप देख रहे हैं, इसको टॉगल करने के लिए बटन्स कहाँ पर हैं मैं वो ढूंढ रहा हूँ। तो बटन्स मुझे क्यों नहीं दिख रहे हैं इंस्ट्रूमेंट कंसोल को टॉगल करने के लिए? शायद इसमें बटन्स हैं ही नहीं। तो अच्छा ओके, ये जो है ये पास लाइट का स्विच नहीं है, ये इंस्ट्रूमेंट कंसोल को टॉगल करने का स्विच है। तो यहाँ से आप इसकी average fuel economy, battery voltage देख सकते हैं, ट्रिप वन मिल, ट्रिप मिल जाती है। उसके बाद ही ब्लूटूथ आप इसमें कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ब्लूटूथ अगर आप कनेक्ट करेंगे, हाँ ये ब्राइटनेस इसकी बढ़ गई, ओके ठीक है, ब्राइटनेस जो है वो इसकी इससे बढ़ जाएगी। और उसके साथ ही ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम आप ऑन या ऑफ कर सकते हैं इसमें। और उसके साथ ही ट्रिप वन मिल जाता है, ट्रिप टू मिल जाता है, ट्रिप एफ मिल जाता है, फ्यूल इकॉनमी मिल जाती है आपको, एवरेज फ्यूल इकॉनमी मिल जाती है, बैटरी वोल्टेज मिल जाता है। ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाती हैं। और उसके साथ ही इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है, जो कि आपके मोबाइल फोन से कनेक्ट होकर कॉल और एसएमएस अलर्ट इस पर दे देगा, लेकिन इसमें टर्न बाय टर्न नेविगेशन आपको ऑन स्क्रीन नहीं मिलेगा। बाकी उसमें लास्ट पार्क लोकेशन, मॉल में कहीं पार्क करके भूल गए तो फोन से ब्लूटूथ से आप इसको अगर कनेक्टेड हैं तो वो आपको बता देगा कि गाड़ी आपकी कहाँ पार्क है। एक बार ऑन ऑफ करके फिर से ऑन कर लेते हैं तो इसमें आपको ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, VVA मिल जाता है। जब आप गाड़ी स्टार्ट करेंगे VVA और ये सारी चीज़ हो जाएंगी। तो कुल मिला के ये इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल है। इसमें आपको यहाँ पर क्लॉक मिल जाता है, काफ़ी सारे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं, लेकिन टर्न बाय टर्न नेविगेशन नहीं मिलता है। फिट एंड फिनिश की अगर हम इसमें बात करें तो fit and finish is like decent, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, बहुत उस पर तारीफ नहीं कर सकते। जैसे कि आप स्विच गियर में देखेंगे आपको रफ एजेस दिख जाएंगी इसमें, है ना, उतना फिट एंड फिनिश और क्वालिटी लेवल्स बेहतर नहीं है। जैसे कि इसका आपने देखा प्लास्टिक फ्लिम्जी सा था, उसके बाद ही इसको हम ओपन करते हैं तो ये जो प्लास्टिक है ये भी आप देख रहे हैं कितना फ्लिम्जी है, ईजिली हिल रहा है ये। तो इस टाइप का प्लास्टिक जो है, प्लास्टिक क्वालिटी थोड़ी सी और बेटर हो सकती थी ओवरऑल। बाकी इसमें आपको यहाँ पर यूएसबी चार्जर मिल जाता है, बहुत अंदर की तरफ दिया हुआ है तो यूएसबी चार्जर मिल जाता है। और इसमें फ़ोन आना तो मुश्किल हो जाएगा, फ़ोन एक बार मैं डाल के देख लेता हूँ।
तो ये एक थोड़ा सा यूजलेस का स्पेस है, यूजलेस स्पेस है। ओके, ये खुल रहा है, बंद हो रहा है, ठीक है, अब बंद हो गया। तो इसमें पैनल गैप्स थोड़े से आपको ऐसा लग सकता है, fit and finish is not best in the segment, है ना, उस पर बहुत ज़्यादा तारीफ नहीं हो सकती है, ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं है, बहुत ज़्यादा बुरा भी नहीं है। यहाँ पे अगर आप स्विच गियर देखेंगे तो वो भी आपको जो है डिसेंट ही लगेगा, थोड़े रफ एजेस ऑब्जर्व होंगे। बाकी अगर इसकी सीट को ओपन कर लेते हैं तो सीट आपको इसकी दिखा देता हूँ। तो ये सीट ओपन कर ली और साढ़े चौबीस लीटर का आपको यहाँ पर स्पेस मिल जाता है। देखिए बहुत बड़ी स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाती है। तो इसमें हेलमेट रखना हो आप हेलमेट रख सकते हैं, बिल्कुल गहराई के साथ अच्छी जगह मिलती है। उसके साथ ही अगर इसकी बैटरी वैटरी एक्सेस करनी है तो आप यहाँ से बैटरी इसकी एक्सेस कर सकते हैं। एक चीज़ मुझे बहुत ही अच्छी लगी जो कि Yamaha की पुरानी रेज आर में प्रॉब्लम थी, वो ये थी कि जो इसका ये वाला प्लास्टिक था ना, ये बहुत फ्लिमजी था। तो ये जनरली क्या होता है, ये एग्जॉस्ट बाहर निकला रहता है गाड़ी से, तो वो कहीं भी टच होता है ना अगर, तो ये प्लास्टिक सबसे पहले टूट जाता है। तो इसमें ये प्रॉब्लम नहीं आएगी बिकॉज देखिए कितना स्टर्डी फिटिंग के साथ आपको मिलता है, बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है, बहुत अच्छी क्वालिटी का आपको ये प्लास्टिक अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है। बाकी जो कलर्ड प्लास्टिक है वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी का है, जो non coloured non painted parts हैं वो थोड़े से उतनी अच्छी क्वालिटी के नहीं हैं। बाकी ग्राउंड क्लियरेंस की अगर बात करें तो वो भी एक थोड़ी सी मुझे कमी लगी कि इंडियन रोड्स पे चलने के लिए यार ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा होना चाहिए। 145 एमएम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है जो कि कम है, दूसरी स्कूटर्स के मुकाबले आपको कम महसूस होगा। इंजन की अगर बात करें तो इंजन आपको लिक्विड कूलिंग के साथ मिल जाता है, VVA variable valve actuation के साथ मिल जाता है, आर वन फाइव वाला ही ये 155cc का इंजन मिलता है और उसके साथ ही इसमें आपको वी बेल्ट बेल्ट ड्रिवन मिल जाता है, तो बेल्ट जो है वो उसके अंदर है, वो आपको उधर दिखेगा नहीं। ये इंजन मैक्स पावर 15 पीएस की और मैक्स टॉर्क 13.9 न्यूटन मीटर्स का प्रोड्यूस करता है। बाकी ओवरऑल जितनी भी चीज़ें थी मैंने आपको गाड़ी के बारे में सारी चीज़ें बता दी हैं। प्रैक्टिकलिटी की अगर बात करें, थोड़ा स्टोरेज स्पेस की, तो आपको कम महसूस होगी। देखिए अंडर सीट स्टोरेज तो बड़ा है, लेकिन फ्लैट फ्लोर बोर्ड जो रहता है वो एक बेटर ऑप्शन रहता है कि आपको कुछ भी सामान रखना है तो आप आगे पैरों के पास रख के चल सकते हैं, वो चीज़ इसमें आपको एक्सेसिबिलिटी नहीं मिलती। तो ओवरऑल ये बिजनेस के लिए या अगर आप सामान वामान रखने के हिसाब से चाह रहे हैं तो ये वो scooter नहीं है। हाँ, छोटा मोटा ग्रॉसरी करने जा रहे हैं, सामान रखना चाह रहे हैं, वो आप उसमें डिग्गी में रख सकते हैं, इसके अंडर सीट स्टोरेज में रख सकते हैं। बाकी आपको ओवरऑल डिज़ाइन बहुत खूबसूरत मिल जाता है, बहुत ब्यूटीफुल डिज़ाइन मिल जाता है, sharp cuts and creases all over the body आपको मिल जाती हैं। और देखने में जो scooter है वो अभी भी इंडियन रोड्स पर बहुत अच्छी लगती है। मतलब मैं अभी यहाँ वीडियो बना रहा था तो यहाँ पर दो लोग, दो तीन लोग आके खड़े हो गए थे कि अरे कौन सी scooter है, नई आई है क्या मार्केट में। तो ओवरऑल रोड प्रेजेंस इसकी बहुत खूबसूरत है। अगर आपके पेरेंट्स आपको गाड़ी नहीं दिला रहे हैं, बाइक नहीं दिलाना चाह रहे हैं, तो आप स्कूटर्स की इस scooter की डिमांड कर सकते हैं। कॉलेज जाने के लिए कहीं जाना है कि कुछ कुछ पेरेंट्स होते हैं ना कि नहीं बाइक नहीं दिलाएंगे बच्चे को, तो आप ये मांगिए, ये चीज़ आपको बाइक वाला मज़ा दे देगी। एग्जॉस्ट पावर सब चीज़ें आपको इसमें अच्छी मिल जाएंगी और उसके साथ ही फीचर्स भी आपको बेहतरीन मिल जाते हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल एबीएस भी आपको मिल जाता है। आई होप सो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करिएगा और इसका राइड Review जो है मेरे चैनल पर ही नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो अब हम इसको राइड करने जाएंगे और राइड Review दूसरी वीडियो में आपको मिलेगा। So guys, thanks for watching, stay tuned till then, wait for my next upcoming interesting videos.